तो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से एक न्यू वीडियोस में। एंड दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि फेसबुक एप्लीकेशन में facebook page kaise बनाया जाता है। दोस्तों अगर आपके पास फेसबुक एप्लीकेशन है और आप चाहते हो फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज क्रिएट करना, तो फिर आज के इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देख के जाना, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूरे फुल स्टेप के साथ बताने वाला हूँ कि फेसबुक एप्लीकेशन में facebook page kaise बनाया जाता है। तो चलिए दोस्तों बिना देर के आज के इस वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। बट इससे पहले अगर आप हमारे से यूट्यूब चैनल Tech India Pe पर नए हो और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सबसे पहले दोस्तों वीडियो के नीचे आप सभी को एक रेड कलर का बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को ज़रूर से अलाउ कर लेना, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मैं इसी तरह के यूजफुल वीडियोस लाता रहता हूँ जिसके अपडेट सबसे पहले आपको मिल पाए। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज क्रिएट करने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले फेसबुक एप्लीकेशन को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। एंड उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर के साइड में यहाँ पर आपको कॉर्नर पर थ्री लाइन देखने को मिलेगा, सिंपल आपको थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करोगे बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो सिंपली आपको पेजेस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर पेजेस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे कुछ इस तरह के पेज पर आ जाओगे। सबसे पहले दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर मैंने पहले से एक पेज क्रिएट कर रखा है। अब यहाँ पर मैं सेकेंड पेज आपके सामने क्रिएट करके आप सभी को दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए ऊपर के साइड में यहाँ पर आपको क्रिएट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करोगे नीचे में आपको गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपने पेज का नेम यहाँ से ऐड कर देना है। जो भी आप अपने पेज का नेम रखना चाहते हो तो सिंपली आपको फटाफट से उस पेज का नेम यहाँ से ऐड कर देना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे पहले एक पेज का नेम एंटर कर देता हूँ। एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे कुछ इस तरह के पेज पर आ जाओगे। एंड यहाँ पर सबसे पहले आप अपने पेज पर जो भी अपलोड करना चाहते हो उसके कैटेगरी आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो चलिए फटाफट से हम यहाँ पर अपना कैटेगरी भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। और इसके बाद आप क्रिएट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे आप कुछ इस तरह के इंटरफेस पर आ जाओगे, जहाँ पर आपको कुछ डिटेल यहाँ से आपको फिलअप करना होगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जनरल का ऑप्शन मिल रहा होगा। आप अपने बायो में जो भी आप अपने पेज पर अपलोड करना चाहते हो उस चीज़ से रिलेटेड आपको यहाँ पर लिख देना है। एंड उसके बाद आपको नीचे में कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पर अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो आप उस वेबसाइट का लिंक यहाँ से ऐड कर सकते हो। एंड उसके बाद email address and phone number सारा चीज़ आपको फिलअप करना है। नीचे की साइड आओगे यहाँ पर आपको कुछ लोकेशन यानी कि अपने एड्रेस को यहाँ से फिलअप करना है। यहाँ पर आपको अपना एड्रेस ऐड करना है। यहाँ पर आपको सिटी या टाउन यहाँ से सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जिप कोड इंटर करके नीचे के साइड स्क्रॉल डाउन करना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर ऑलवेज ओपन वाले ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करके सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लोगे आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पर दोस्तों आपको अपने पेज का होम इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिट एक्शन बटन। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर दोस्तों आप अपने फेसबुक पेज को कस्टमाइज़ कर सकते हो, यानी कि आप अपने फेसबुक पेज के ऊपर क्या दिखाना चाहते हो, instagram या फिर व्हाट्सअप, जो भी चीज़ आप यहाँ से दिखाना चाहते हो यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ से सिलेक्ट करके कस्टमाइज़ कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ट्राई it के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप जो भी यहाँ से सिलेक्ट करना चाहते हो बहुत सारे यहाँ से आपको ऑप्शन देखने को मिलेंगे, messenger, WhatsApp, call, send email, सारा चीज़ आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ से जो सिलेक्ट करके रखना चाहते हो आप यहाँ पर रख सकते हो। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस आ जाएगा, जहां पर दोस्तों आपको अपना नंबर वेरीफाई करना होगा। तो सिंपली यहां पर आपको अपने मोबाइल नंबर यहां से अपना कॉन्टैक्ट नंबर ऐड करना है। गेट कोड के ऊपर क्लिक करना है, आपके रजिस्टर फ़ोन नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को फिलअप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इतना करोगे यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आपके फ्रेंड्स आ जाएंगे, जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आप अपने फ्रेंड्स को अपने पेज में यहाँ पर इनवाइट करना चाहते हो तो इनवाइट फ्रेंड्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जितने फ्रेंड्स को आप यहाँ पर इनवाइट करना चाहते हो आप यहाँ से बहुत ही ईजी तरीके से आप यहाँ से इनवाइट कर सकते हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट करते जाओगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह के पेज आ जाएंगे। तो यहाँ से आपको कुछ भी चेंजिंग नहीं करना है, सिंपली आपको फिर से नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लोगे तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो grow your business with Meta business, कुछ इस तरह के पेज आपके सामने आ जाएंगे। तो सिंपली आपको डन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर डन करोगे उसके बाद दोस्तों आपका जो पेज है वो क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर मेरा पेज यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, आप सभी देख सकते हो ये होम इंटरफेस आ चुका है मेरे पेज का। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप फेसबुक एप्लीकेशन में अपना पेज यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर पेज क्रिएट कर लोगे उसके बाद दोस्तों आपका जो भी यहाँ से आपने जो जो यहाँ से कस्टमाइज़ किया वो सारा का सारा डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को सारी बात समझ में आ गई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए हो तो फिर वीडियो को लाइक ज़रूर से करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से करना। मिलते कुछ ऐसे न्यू वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए। Good bye.